इंजीनियर रशीद को दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। उन्हें 2 अक्टूबर तक अंतरिम जमानत मिल गई है। कोर्ट ने उन्हें Jammu Kashmir विधानसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए ये राहत दी है। बता दें कि अब्दुल रशीद उर्फ इंजीनियर रशीद वर्तमान में आतंकी फंडिंग के मामले में यूएपीए के तहत दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद है। वे आवामी इत्तेहादी पार्टी के अध्यक्ष हैं। वे दो बार विधायक रह चुके हैं। लोकसभा चुनाव में रशीद ने बारामूला लोकसभा सीट से पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला को मात दी थी। पुलवामा के चंदगाम में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ने चुनाव अभियान चलाया। इस मौके पर पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती मौजूद रही, जिन्होंने अपने प्रत्याशियों के समर्थन में चुनाव प्रचार किया। इस मौके पर बोलते हुए पीडीपी अध्यक्षा महबूबा मुफ्ती ने कहा कि वह कश्मीर समाधान की वकालत करने वाली एकमात्र पार्टी है। उन्होंने कहा कि वो जेलों में बंद युवाओं का मुद्दा उठा रहे हैं और आगे भी इसे उठाते रहेंगे और वो एकमात्र पार्टी है जो इन युवाओं के लिए संघर्ष कर रही है। पुंछ में एक दर्दनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें एक व्यक्ति की जान चली गई। यह हादसा पुंछ के बनपत में पेश आया, जब एक बाइक सड़क हादसे का शिकार हो गई। मृतक की पहचान मोहम्मद अफजल पुत्र मोहम्मद असलम निवासी बनपत वार्ड नंबर छह पुंछ के रूप में हुई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। भाजपा की नेता और पूर्व मंत्री प्रिया सेठी ने कहा कि भाजपा ने महिलाओं को नई पहचान दी। जम्मू में आयोजित एक पत्रकार वार्ता के दौरान भाजपा नेता प्रिया सेठी ने कहा कि भाजपा ने महिला सशक्तिकरण और उत्थान के लिए काफी काम किया है। उन्होंने कहा कि Jammu Kashmir की बेटियों को 370 हटने के बाद उनके अधिकार मिले हैं और ये सब केवल भाजपा की वजह से ही संभव हो पाया है। उन्होंने इस दौरान भाजपा द्वारा किए गए विकास कार्यों का ब्यौरा दिया। अखनूर के भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी एसएसपी मोहनलाल भगत ने एसडीएम कार्यालय में अपना नामांकन फॉर्म भरा। इस अवसर पर उनके साथ भाजपा के वाइस प्रेसिडेंट श्यामलाल शर्मा, महामंडलेश्वर रामेश्वर दास, केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी भी उपस्थित थे। इन नेताओं की उपस्थिति से ये नामांकन भाजपा के लिए एक महत्वपूर्ण राजनीतिक कदम माना जा रहा है, क्योंकि आने वाले चुनाव में भाजपा की मजबूत स्थिति और एकजुटता को दर्शाता है। पूर्व मंत्री और कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता योगेश साहनी को जम्मू ईस्ट से चुनाव के लिए उम्मीदवार चुना गया है, जिसके बाद कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर दौड़ गई है। आज योगेश साहनी का स्वागत किया गया और उन्हें मुबारकबाद दी गई। इस मौके पर कार्यकर्ताओं में काफी खुशी नजर आई। कार्यकर्ताओं ने उम्मीद जताई कि योगेश साहनी जीत हासिल करेंगे।
अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता डॉक्टर शकील अहमद ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के दौरे का अनंतनाग की सबसे संवेदनशील सीट पर सकारात्मक असर जरूर पड़ेगा। ने कहा कि कांग्रेस Jammu Kashmir में जारी दुश्वारियों को खत्म करने के लिए ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतना चाहती है। उन्होंने गठबंधन सहयोगी एनसी के खिलाफ विकार रसूल के बयान की भी निंदा की और कहा कि इस तरह के बयानों के लिए कोई जगह नहीं है। आज मध्य कश्मीर के गांदरबल जिले में हरमुख गंगाबल यात्रा की शुरुआत की गई। तीर्थयात्रियों का एक समूह मुख्यतः कश्मीरी पंडित नारानाग मंदिर से यात्रा पर निकला। इस ऐतिहासिक यात्रा का उद्घाटन गांदरबल के डिप्टी कमिश्नर श्यामबीर सिंह ने किया। यात्रा की शुरुआत नारानाग मंदिर में एक पूजा समारोह से हुई, जिसमें जिला प्रशासन और पुलिस के अधिकारी भी शामिल हुए। इसके बाद तीर्थयात्री गंगाबल झील की ओर 36 किलोमीटर की यात्रा पर निकल पड़े। विधानसभा चुनाव के लिए बांडीपुरा निर्वाचन क्षेत्र से उम्मीदवार एडवोकेट मुदस्सिर अहमद ने नामांकन दाखिल किया। उन्होंने कहा कि निर्वाचित होने पर वो बांडीपुरा के विकास के लिए काम करेंगे। अच्छा बल अड्डा और दंतेर के निवासियों ने किसी भी अप्रिय दुर्घटना से बचने के लिए एक तंग गली को बंद करने के लिए जिला आयुक्त अनंतनाग, एआरटीओ अनंतनाग और आरएनबी पीडब्ल्यूडी के कार्यकारी अभियंता का आभार व्यक्त किया। ये सड़क हाल ही में दुर्घटनाओं का केंद्र बन गई थी, जिससे ड्राइवरों और पैदल चलने वालों को काफी परेशानी हो रही थी, जिसको देखते हुए ये कार्रवाई की गई।